हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम सौर मंडल से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों के पार्ट टू को देखने वाले हैं। इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड की थी पार्ट वन, जिसमें हमने सौरमंडल से जुड़े कुछ बेसिक प्रश्नों को जो है कवर करने का प्रयास किया था और वो बेसिक जो प्रश्न हैं वो आपके SSC, RRB, one day exams, police के एग्जाम जैसे बहुत सारे एग्जाम होते हैं जिसमें ज्योग्राफी सब्जेक्ट के जो बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं इस टॉपिक के, उसको मैंने कराया था। तो ये आज का वीडियो जो हमारा पार्ट टू है, इसमें हम उसी टॉपिक से जो थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चन होते हैं उनको भी कवर करने का प्रयास करेंगे। और ये भी जो वीडियो है आप सभी को हेल्प करेगी SSC के एग्जाम में, SSC के एग्जाम में, RRB के एग्जाम में, इसके साथ ही साथ PGT, PGT और भी कई सारे जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं जिसमें भूगोल विषय के जो बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, बहुत ही वीडियो अच्छा लगेगा आप सभी को। और वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है। यानी कि यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं और आपको बताना कि ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनके उपग्रह नहीं हैं, आपको ये बताना है। पहला जो है आपका मंगल तथा शुक्र, बी है आपका बुध तथा शुक्र, सी है मंगल तथा बुध और डी है आपका वरुण तथा प्लूटो। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या हो जाएगा, अगर आपको आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका, तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, बुध और शुक्र। तो सोलर सिस्टम में बुध और शुक्र ऐसे ग्रह हैं जिनके चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं, यानी कि इनके उपग्रह नहीं हैं। आपको इस प्रकार से याद कर लेना है, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है। आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से। बहुत बार ये क्वेश्चन जो है आपसे एग्जामों में पूछा जा चुका है, वनडे एग्जाम में। पहला जो ऑप्शन है बुध, बी ऑप्शन है शुक्र, सी ऑप्शन है पृथ्वी और डी ऑप्शन है मंगल। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, बुध ग्रह जो है वो सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है। जैसे कि सोलर सिस्टम में सबसे पहले नंबर का जो हमारा प्लेनेट है वो बुध है और जो सबसे करीब होगा, जाहिर सी बात है कि वो सबसे कम समय में जो है सूर्य का चक्कर लगाएगा। तो इसलिए हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें पूछा जा रहा है कि सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है बुध, बी ऑप्शन है पृथ्वी और सी ऑप्शन है बृहस्पति और डी ऑप्शन है शनि। क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया गया है, लेकिन एग्जाम में आपसे थोड़ा सा इसी प्रकार मॉडिफाई करके क्वेश्चन को पूछा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, बुध ग्रह। जैसे कि हमने बताया कि सबसे जो करीब का प्लेनेट होता है सोलर सिस्टम में, वो सबसे कम समय में जो है सूर्य का चक्कर लगाएगा। तो इसी प्रकार से प्रश्न में यही पूछा जा रहा था कि सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है, बुध, और सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाने वाला कौन सा ग्रह है, वो भी बुध है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई करके आपसे पूछ लिया जाता है। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर चार। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह की परिभ्रमण गति सबसे अधिक है, आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है बुध ग्रह, बी ऑप्शन है शुक्र और सी ऑप्शन है मंगल और डी ऑप्शन है बृहस्पति। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, बुध ग्रह। तो तीन टाइप के प्रश्न जो है आपसे यहाँ पर पूछे गए बुध ग्रह से कि सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है, वो बुध है आपका। और सबसे तीव्र गति से चक्कर लगाने वाला सूर्य का कौन सा ग्रह है, तो बुध है। और यहाँ पे तीसरा जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि इन चारों विकल्पों में से किस ग्रह की परिभ्रमण गति सबसे अधिक है, वो है बुध ग्रह। तो इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करके या घुमा फिरा के एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा और आपको आंसर याद रखना है। चाहे तीव्र गति से पूछे कौन सा ग्रह तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाता है या कम समय में लगाता है या परिभ्रमण गति उसकी सबसे तेज है, तो आपको याद रखना है कि जो सबसे पास का ग्रह है वो सबसे तेज तीव्र गति से सूर्य का चक्कर भी लगाएगा, कम समय में भी लगाएगा, तो वो बुध प्लेनेट होगा, आपको याद कर लेना है। आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला जो हमारा क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव है। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह का अक्षीय झुकाव सबसे अधिक है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है पृथ्वी, बी ऑप्शन है बुध और सी ऑप्शन है प्लूटो और डी ऑप्शन है शनि। तो इन चारों विकल्पों में से जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, बुध ग्रह। निम्नलिखित में से किस ग्रह का अक्षीय झुकाव सबसे अधिक है, तो बुध ग्रह का जो है अक्षीय झुकाव सबसे अधिक है सारे ग्रहों में से सोलर सिस्टम में जितने भी प्लेनेट है, तो इसको भी आपको याद कर लेना है। तो इस ग्रह से जुड़े पांच से छह प्रश्न आपको यहाँ पर मिल गए। अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, इसमें पूछा जा रहा है कि चंद्रमा के सदृश दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है। इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो ऑप्शन है बुध ग्रह, बी ऑप्शन है मंगल और सी ऑप्शन है शुक्र और डी ऑप्शन है आपका वरुण। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका, तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए बुध ग्रह। चंद्रमा के सदृश दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है, तो बुध है, आपको याद कर लेना है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सात। इससे पहले हमने छह प्रश्नों को देखा और ये जो छह प्रश्न हमने देखा ये बुध ग्रह से था। सबसे तेज गति से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर लगाता है और आगे कई तरह से जो है बुध ग्रह से संबंधित कई सारे प्रश्न आपसे बने हैं, तो आपको याद कर लेना है। किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा तो आप उसका आंसर आसानी के साथ कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, इसको देखते हैं कि सौरमंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है। इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो है बुध, बी है शुक्र और सी ऑप्शन है मंगल और डी ऑप्शन है यम। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह जो है सौरमंडल में पृथ्वी के जितना बड़ा है, यानी आकार में, जैसे कि इसीलिए देखते हैं कि क्वेश्चन में एक और ये पूछा जाता है कि पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे कहते हैं, तो शुक्र को कहते हैं, क्योंकि ये आकार में सिमिलर है, व्यास इनका लगभग आसपास ही है। तो इस प्रकार से जो है आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर। तो अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर आठ। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है। अभी मैंने बताया था। तो इसका जो राइट आंसर हमारा होगा, उससे पहले ये चारों विकल्पों को आप देख लीजिए, बुध ग्रह और उसके बाद शुक्र है और सी मंगल है और डी आपका है बृहस्पति। तो पृथ्वी के बहन जो है वो आपको शुक्र ग्रह को कहा जाता है, इसको आप याद कर लेना है, जैसे कि अभी मैंने ऊपर वाले क्वेश्चन में आपको बताया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें पूछा जा रहा है कि किस ग्रह को शाम का तारा यानी कि इवनिंग स्टार कहा जाता है। इन चारों विकल्पों में से पहला जो है आपका मंगल ग्रह, बी है शुक्र ग्रह और सी है पृथ्वी और डी है आपका बुध ग्रह। तो इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह को जो है शाम का तारा या इवनिंग स्टार कहा जाता है, आपको याद कर लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जामों में इस प्रकार का प्रश्न जो है आपसे पूछा जाता है। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला जो प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर दस है, क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें पूछा जा रहा है कि सबसे चमकीला ग्रह किसे कहते हैं। यह भी प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है बृहस्पति, बी है मंगल और सी है शुक्र और डी है बुध ग्रह। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, शुक्र ग्रह को जो है सबसे चमकीला ग्रह कहा जाता है, आपको याद कर लेना है। और पृथ्वी का, पृथ्वी का जो बहन जो है इसी ग्रह को कहा जाता है, क्योंकि इसी के समान जो है इसकी आकार और आकृति है और व्यास भी जो है पृथ्वी के सिमिलर है, इसलिए जो है इसको पृथ्वी की बहन के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 है इसमें कि सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम ग्रह क्रमशः कौन से हैं इन चार विकल्पों में से। पहला जो है बुध तथा शुक्र, बी है शुक्र तथा बुध, सी आपका बुध तथा मंगल और डी ऑप्शन है बुध तथा बृहस्पति। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, बुध तथा शुक्र ग्रह। सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम ग्रह जो है क्रमशः बुध तथा शुक्र हैं, आपको याद कर लेना है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए इसमें पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि यूरोप वासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते थे, इन चार विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो है शुक्र ग्रह, बी है पृथ्वी और सी है मंगल और डी है बुध ग्रह। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, शुक्र ग्रह। यूरोपवासी जो है शुक्र ग्रह की पूजा जो है देवी के रूप में करते थे, आपको याद कर लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि इस प्रकार के ही प्रश्न आपसे अगर आप SSC, RRB या वनडे एग्जाम दे रहे हैं तो आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें पूछा जा रहा है कि सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है इन चारों विकल्पों में से। पहला ऑप्शन है बुध ग्रह, बी ऑप्शन है मंगल और सी है शुक्र ग्रह और डी है पृथ्वी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, सूर्य का सबसे गर्म ग्रह जो है आपका शुक्र है। आपको कंफ्यूजन होगा कि बुध ग्रह सबसे पास में है लेकिन वो सबसे ज़्यादा गर्म नहीं होगा और उसके बाद जो ग्रह आपका बुध के बाद शुक्र आता है वो सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह है। तो कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो ऊर्जा को ज़्यादा कंटेंट करते हैं इस प्लेनेट पे, जिसके वजह से जो है सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म, गर्म ग्रह के रूप में जो है शुक्र को जाना जाता है, आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है शुक्र ग्रह, बी ऑप्शन है बुध ग्रह और सी ऑप्शन है मंगल और डी ऑप्शन है बृहस्पति। इससे पहले मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था जिसमें यह पूछा जा रहा था कि सूर्य के सबसे निकट का ग्रह कौन सा है, तो बुध ग्रह था। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के सर्वाधिक निकट का ग्रह कौन सा है, तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर ए शुक्र ग्रह। तो पृथ्वी के सर्वाधिक निकट का ग्रह कौन सा है, शुक्र ग्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 15। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक को भोर का तारा के नाम से जाना जाता है इन चारों विकल्पों में से। I hope कि इस क्वेश्चन के बारे में आपको पता होगा और आप इसका आंसर कर पाएंगे। पहला जो ऑप्शन है बुध ग्रह, बी ऑप्शन है शुक्र और सी ऑप्शन है मंगल और डी ऑप्शन है शनि। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह को जो है भोर का तारा भी कहा जाता है, आपको याद कर लेना है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है बुध ग्रह, सी ऑप्शन है, यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है, सी वाला ऑप्शन नीचे होना चाहिए लेकिन ये ऊपर टाइप में हो गया है, तो बृहस्पति है और डी जो है शनि है और यहाँ पर ये बी ग्रह होगा आपका एक, ये टाइप में मिस्टेक है, शुक्र ग्रह। तो आपको बताना है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा ऑप्शन राइट आंसर है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी जो है शुक्र ग्रह, जबकि ये बी है, थोड़ा सा टाइप में मिस्टेक हो जाता है, इतना सारा कुछ टाइप करना होता है। तो यहाँ पे शुक्र ग्रह आपको याद कर लेना है कि सौंदर्य का देवता किसे कहा जाता है, तो शुक्र ग्रह को जो है सौंदर्य का देवता कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 17। इसमें पूछा जा रहा है कि सुपरनोवा क्या है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन है एक ग्रहिका, बी है एक ब्लैक होल, सी जो है एक पुच्छल तारा, डी है आपका एक मातृप्राय तारा। तो इन चारों विकल्पों में से बताना है कि सुपरनोवा क्या है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, एक मातृ सॉरी एक मृत प्राय तारा है। सुपरनोवा क्या है आपका, एक मृत प्राय तारा है जिसको सुपरनोवा कहते हैं, आपको याद कर लेना है। ऑप्शन डी क्या है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18। इसमें पूछा जा रहा है कि उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी इन चारों विकल्पों में से। पहला जो है रॉबर्ट पियरी, बी ऑप्शन है एमंडेसन और सी ऑप्शन है तस्मान और डी ऑप्शन है सूर्य। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका option number A, Robert Peary ने जो है उत्तरीय ध्रुव की खोज की थी, आपको याद कर लेना है। ऑप्शन ए क्या है राइट आंसर हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 19। इसमें पूछा जा रहा है कि साउथ पोल पर यानी कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था इन चारों विकल्पों में से। तो इसमें पहला जो ऑप्शन दिया गया है मैगलन, बी ऑप्शन दिया गया है एमंडेसेन, सी ऑप्शन है पियरी और डी ऑप्शन है क्रेटर। तो इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है कि दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी एमंडेसेन। तो आपको याद कर लेना है option number B Amundsen south pole पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति था। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 20। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो ऑप्शन है यहाँ पर प्रॉक्सिमा सेंचुरी, बी ऑप्शन है चंद्रमा और सी ऑप्शन है शुक्र और डी ऑप्शन है जॉन केबॉट। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, चंद्रमा। तो चंद्रमा क्या है? पृथ्वी का उपग्रह है, आपको याद कर लेना है। ये जो है पृथ्वी का चक्कर लगाता है चारों तरफ इस प्रकार से, तो इसलिए ये उपग्रह। उपग्रह किसे कहते हैं? जो किसी ग्रह के इर्द गिर्द घूमते हैं, उसके गुरुत्वाकर्षण बल के कारण चक्कर लगाते हैं, तो उसको उपग्रह कहते हैं। और ग्रह कौन से हैं? ग्रह जो सूर्य के चक्कर लगाते हैं चारों तरफ, उनको ग्रह करते हैं, आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 21। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी की आकृति सर्वोत्तम ढंग से किस शब्द से स्पष्ट की जा सकती है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे चतुष्फलक से, बी ऑप्शन है नारंगी से, और सी ऑप्शन है विषुवत रेखा से, और डी है आपका लद्वच्छ गोलाब से। तो इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, लद्वच्छ गोलाब से। प्रश्न में क्या पूछा गया कि पृथ्वी की आकृति सर्वोत्तम ढंग से किस शब्द से स्पष्ट की जा सकती है, तो लद्वच्छ गोलाब से जो है इसकी आकृति को स्पष्ट किया जा सकता है, आपको याद कर लेना है। तो पृथ्वी का जो शेप हमारा है जियोड है, बहुत लोग कहते हैं गोल है, लेकिन ऐसा नहीं है। पृथ्वी की आकृति पूरी तरह से गोल नहीं है, क्योंकि पृथ्वी के सरफेस पे आप देखते हैं बहुत सारे पहाड़ हैं, महासागर हैं, तो वो इक्वल तो है नहीं, कहीं पे उठा हुआ ऐसे भाग है तो कहीं पे बहुत नीचे धंसा हुआ है, तो कैसे पृथ्वी की आकृति गोल हो सकती है। तो इसके बारे में हम किसी और वीडियो में आपको पूरा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि पृथ्वी की आकृति क्यों गोल नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 22। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। तो इसका जो हमारा पहला ऑप्शन दिया गया इसमें 5 डिग्री प्रतिदिन, और फिर यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दिया गया 2 डिग्री प्रतिदिन, और यहाँ पे सी ऑप्शन है 1 डिग्री प्रतिदिन, और यहाँ पर दिया गया है डी 3 डिग्री प्रतिदिन। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, 1 डिग्री प्रतिदिन। पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग 1 डिग्री प्रतिदिन जो है चक्कर लगाती है, किस गति से, तो आपको याद कर लेना है कितना, 1 डिग्री प्रतिदिन की गति से। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 23। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिभ्रमण की चाल किस प्रकार की होती है, इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है वर्ष भर एक समान रहती है, बी ऑप्शन है अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकटतम होती है, सी ऑप्शन है अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है, डी ऑप्शन दिया गया न्यूनतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकटतम होती है। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकटतम होता है।
क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिभ्रमण की चाल किस प्रकार की होती है? तो अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकटतम होता है तब। इसको याद कर लेना है आपको, ऑप्शन बी राइट आंसर है इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 24। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के भ्रमण की गति कितनी है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। तो पहला जो यहाँ पर दिया गया ऑप्शन आपका 27 किलोमीटर, यहाँ पर बी ऑप्शन दिया गया 31 किलोमीटर, और यहाँ पे सी ऑप्शन दिया गया है 25 किलोमीटर, और यहाँ पर दिया गया है आपका डी ऑप्शन उनतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर। तो यहाँ पर आपको बताना है कि पृथ्वी की भ्रमण गति जो है कितनी है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका राइट आंसर जो इसका है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, 27 किलोमीटर जो है पर मीटर के हिसाब से जो है इसका पृथ्वी का भ्रमण गति है 27 किलोमीटर। तो आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 25, इसमें पूछा जा रहा है कि भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास लगभग कितना है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन दिया गया है 25,000 किलोमीटर, बी ऑप्शन है 20,000 किलोमीटर, और सी ऑप्शन है 12,800 किलोमीटर, और डी ऑप्शन है 6,400 किलोमीटर। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, 12,800 किलोमीटर जो है लगभग इसकी जो है व्यास है। भूमध्य रेखा पर जो है पृथ्वी का व्यास कितना है तो 12,800 किलोमीटर है। आपको याद कर लेना है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। इसमें पूछा जा रहा है कि सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होता है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। मार्च में होता है, जुलाई में होता है, या सितंबर में, या जनवरी में होता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, जुलाई में होता है। प्रश्न में क्या पूछा गया कि सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होता है, तो जुलाई में होता है। देखिए जब पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है तब दो स्थिति पैदा होती है, एक उपसौर एक अपसौर। एक स्थिति में जो है पृथ्वी जो है सूर्य के बहुत करीब होती है और एक स्थिति में क्या होती है, पृथ्वी जो है सूर्य से दूर होती है। तो उसी स्थिति में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होती है, तो जुलाई में होती है। आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है कि क्वेश्चन नंबर 27, इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी की उपसौर स्थिति किस महीने में होती है, इन चारों विकल्पों में से पूछा जा रहा है। तो जून में होती है या जनवरी में या फिर सितंबर या मार्च में। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, जनवरी में होती है। तो यहाँ पर पृथ्वी जो है, पृथ्वी सूर्य के करीब होती है। उपसौर का मतलब पास में, यानी कि सूर्य ये हमारा है तो इसके पास में जो है जनवरी महीने में हमारा पृथ्वी होता है, आपको याद कर लेना है। और इससे पहले मैंने जुलाई में बताया था, जुलाई में क्या होती है, दूर होती है, यानी कि इसका डिस्टेंस कितना होता है, दूर होता है, और इसका डिस्टेंस पास में होता है जनवरी माह में।
ये परिभ्रमण के दौरान की बात हो रही है, दो स्थिति पैदा होती है, उपसौर और अपसौर का। उपसौर में जो है पृथ्वी सूर्य के नजदीक होती है और अपसौर में जो है पृथ्वी सूर्य से दूर होती है। तो I hope कि आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। तो ऑप्शन बी क्या था हमारा, राइट आंसर था इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 28। इसमें पूछा जा रहा है कि तारे पूर्व से पश्चिम में किस कारण ज्यादा दिखते हैं, इन चार विकल्पों में से पूछा जा रहा है। पहला जो ऑप्शन है पूरा ब्रह्मांड पूर्व से पश्चिम की ओर घूम रहा है, बी ऑप्शन है पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही है, और सी ऑप्शन है पृथ्वी पूर्व से पश्चिम की ओर घूम रही है, और डी ऑप्शन है पृथ्वी पश्चिम से पूर्व को घूम रही है। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व को घूम रही है, जिसके वजह से तारे पूर्व से पश्चिम में जो है ज्यादा दिखाई देते हैं, आपको याद कर लेना है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि क्वेश्चन नंबर 29 है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है किस दिशा में? पूछा जा रहा है कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है। तो यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है पूर्व से पश्चिम की ओर, बी ऑप्शन है पश्चिम से पूर्व की ओर, और सी ऑप्शन है उत्तर से दक्षिण की ओर, और डी ऑप्शन है दक्षिण से उत्तर की ओर। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, पश्चिम से पूर्व की ओर जो है पृथ्वी घूम रही है अपने एक्सिस या अपने अक्ष पर, आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। इसमें पूछा जा रहा है कि आकार की दृष्टि से सौरमंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है, इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है तीसरा, बी है चौथा, सी है पांचवा और डी है छठा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, पांचवा। आकार की दृष्टि से सौरमंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है, तो पांचवा आपको याद कर लेना है, यहाँ पर पांचवा स्थान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। इसमें पूछा जा रहा है कि किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहा जाता है। I hope कि इसका आंसर आप सभी को पता होगा। पहला जो ऑप्शन है पृथ्वी, बी ऑप्शन है शनि और सी है मंगल और डी है शुक्र। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। हमारा जो प्लेनेट है जिस पर हम रहते हैं पृथ्वी ग्रह, इसको नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस पे पृथ्वी के तीन भाग पे जो है पानी है, वाटर है, आपको याद कर लेना है, जिसकी वजह से ये नीला दिखाई देता है और इसी से जो है इसको नीला ग्रह भी कहा जाता है, आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी की स्थिति है, आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से कि पृथ्वी की स्थिति कहाँ पर है, कैसे है, इस प्रकार से इस विकल्प के ऑप्शन के अनुसार बताना है आपको। पहला जो है शुक्र एवं मंगल के मध्य, बी जो है मंगल एवं बृहस्पति के मध्य, सी है आपका शुक्र एवं बृहस्पति के मध्य और डी ऑप्शन है बुध एवं शुक्र के मध्य। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, शुक्र एवं मंगल के मध्य जो है पृथ्वी की स्थिति है, आपको याद कर लेना है। इन दोनों ग्रहों के बीच में हमारा पृथ्वी ग्रह है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 33। इसमें पूछा जा रहा है कि किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है इन चारों विकल्पों में से। तो मैंने आपको बताया था अभी ऊपर एक प्रश्न में, तो I hope कि आपको मंथ याद होगा, डेट नहीं याद होगा तो भी। यहाँ पर पहला ऑप्शन है 4 जुलाई, बी ऑप्शन है 21 मार्च और यहाँ पर सी ऑप्शन है 23 मार्च और डी ऑप्शन है 3 जनवरी। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, 3 जनवरी। जनवरी माह को मैंने बताया था कि इस दिन जो है पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है और जुलाई में क्या होता है, पृथ्वी जो है सूर्य से ज़्यादा होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है। अभी तक हमने पिछले प्रश्न में न्यूनतम दूरी पर देखा, अब अधिकतम दूरी पर हम देख रहे हैं। पहला जो ऑप्शन है 30 जनवरी को और यहाँ पर बी ऑप्शन है 22 दिसंबर को और सी ऑप्शन है 22 सितंबर को और डी ऑप्शन है 4 जुलाई को। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, 4 जुलाई को जो है पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है, आपको याद कर लेना है। यहाँ पर दो स्थिति के कारण ये होता है, उपसौर और अपसौर दो स्थिति होती है जब पृथ्वी भ्रमण करती है सूर्य के चारों तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा कितने दिनों में करती है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है 365 से 12 दिन में और यहाँ पर दिया गया है बी ऑप्शन 365 से 25 दिनों में, सी ऑप्शन दिया गया है 365 से 50 दिनों में और डी ऑप्शन दिया गया है 365 से 75 दिनों में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का हमारा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर 365 से 25 दिनों में जो है पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द जो है परिक्रमा को पूरी करती है, आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। इसमें पूछा जा रहा है कि पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है इन चारों विकल्पों में से। यहाँ पर ऑप्शन ए दिया गया है आर्यभट्ट। प्राकृतिक का मतलब नेचुरली रूप से, और बहुत सारे जो सैटेलाइट हम लॉन्च करते हैं जो स्पेस में वो कृत्रिम उपग्रह हैं, आपको याद कर लेना है। तो पहला जो ऑप्शन है आर्यभट्ट, बी ऑप्शन है रोहिणी और सी ऑप्शन है चंद्रमा और डी ऑप्शन है मंगल। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, चंद्रमा। बाकी ये जो ग्रह यहाँ पर दिख रहे हैं आपको ऑप्शन आर्यभट्ट, ये जो है ये कृत्रिम उपग्रह हैं पृथ्वी के, आपको याद करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, इसमें पूछा जा रहा है कि दिन व रात होने का कारण क्या है इन विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, बी ऑप्शन है पृथ्वी की सापेक्ष सूर्य की गति, और सी ऑप्शन है पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, और डी ऑप्शन है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिभ्रमण। तो इन चारों विकल्पों में से जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन जो है दिन रात होने का कारण है, आपको हमेशा पता रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 38, इसमें पूछा जा रहा है कि सूर्य के अतिरिक्त निकटतम सितारों से प्रकाश पृथ्वी तक कितने समय में पहुंचता है, आपको बताना है। पहले जो ऑप्शन दिया गया है 4.2 सेकेंड में, बी ऑप्शन दिया गया है 42 सेकेंड में, और सी ऑप्शन है आपका 4.2 वर्ष में, और यहाँ पर डी ऑप्शन दिया गया है 42 वर्ष में। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, 4.2 वर्ष में जो है सूर्य के अतिरिक्त निकटतम सितारे से जो है प्रकाश जो है पृथ्वी तक पहुंचता है। ये समय लगता है 4.2 वर्ष का, आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, इसमें पूछा जा रहा है कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन है आपका एक सौ सात दशमलव सात मिलियन किलोमीटर, और बी ऑप्शन दिया है यहाँ पर एक सौ बयालीस दशमलव सात मिलियन किलोमीटर, और यहाँ पे तीसरा ऑप्शन यानी सी ऑप्शन दिया गया है एक सौ छियालीस दशमलव सात मिलियन किलोमीटर, और डी ऑप्शन दिया गया है एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर जो है सूर्य से पृथ्वी की दूरी है, आपको याद कर लेना है। ऑप्शन डी क्या है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। इसमें पूछा जा रहा है कि अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है, इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला जो ऑप्शन है 24 घंटे में, बी ऑप्शन है आपका 23 घंटे छब्बीस, सॉरी, छप्पन मिनट चार सेकंड में, और सी ऑप्शन दिया गया 23 घंटे 30 मिनट में, और डी ऑप्शन है आपका 23 घंटे 10 मिनट 2 सेकंड में। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, 23 घंटे छप्पन मिनट चार सेकेंड में जो है अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर जो है पूरा करती है, आपको याद कर लेना है। तो बी ऑप्शन क्या है हमारा राइट आंसर। तो यहाँ पर हमारा ये लास्ट क्वेश्चन था, जैसा कि मैंने आपको बताया, और मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो का सेशन पसंद आया होगा। अगर किसी भी प्रश्न को लेकर आपके पास डाउट होगा कि ये प्रश्न मुझे समझ में नहीं आया सर, ये प्रश्न गलत है, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि उसको आपको सही तरीके से और एक्सप्लेन करके समझाऊं। अगर गलत है तो सही आंसर क्या है उसके बारे में भी मैं बताने का प्रयास करूंगा।
इसके साथ ही साथ आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उसके बारे में भी आप बता सकते हैं, और किसी भी एग्जाम संबंधी आपकी क्वेरी है, समस्या है, प्रॉब्लम है तो उसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। और मैं कोशिश करूंगा कि अगर आपकी वो समस्या है तो बहुत लोगों की समस्या हो सकती है, तो उस टॉपिक में मैं वीडियो बनाकर आपकी समस्या को जो है सुलझाने या उसको हल करने का मैं प्रयास करूंगा। तो वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसके साथ ही साथ वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि हम इस चैनल पे जो कुछ भी आपको प्रोवाइड करते हैं सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसका कोई भी चार्ज नहीं होता है। तो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिल रही है इस वीडियो से, कुछ भी फ़ायदा हुआ, कुछ भी इन्फॉर्मेशन आपने प्राप्त किया, तो आप दूसरों को शेयर करें ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके, क्योंकि जो कुछ कंटेंट है वो सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप लाभ उठाइए, दूसरों को शेयर करें, वो भी इसका लाभ उठाएं। और किसी और एग्जाम की आपको तैयारी करनी है तो उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से, उसको आप प्रेस कर लें और आप चेक कर लें कि इस प्रकार का वाइब्रेशन का सिंबल बना हुआ है कि नहीं, तभी आपको जो है किसी भी वीडियो का अपडेट्स जो है हमेशा मिलता रहेगा। क्योंकि इस चैनल पे सभी एग्जाम रिलेटेड कुछ भी वीडियो के अपडेट्स जो है प्रोवाइड किए जाते हैं वीडियो के फॉर्म में, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी के साथ प्राप्त हो जाएगी अगर आपने बेल आइकन को ऑन रखा है तो। और इसके साथ साथ इस चैनल पे आप दूसरे दोस्तों को भी जुड़ने के लिए कह सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पे लगभग सभी एग्जाम से जुड़े कंटेंट्स, एग्जाम अपडेट्स और उसके साथ साथ परीक्षा कब होगी या नए जॉब्स के अपडेट्स के भी वीडियो प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।